Correspondence with statutory authorities chapter number बारह। हर चैप्टर में चार चार लेटर्स है, उसमें से ये पहला लेटर है letter to R O C for seeking extension of time to hold A G M. Now पहले तो समझना पड़ेगा आरओसी कौन है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज कौन है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का अपॉइंट किया हुआ आदमी। कितने रजिस्ट्रार है भारत में? बाईस। महाराष्ट्र में कितने? दो। तमिलनाडु में कितने? दो। नंबर ऑफ कंपनीज कितने इंडिया में? बारह लाख। नाउ तुम लेटर लिख रहे हो रजिस्ट्रार को कि एजीएम का एक्सटेंशन दो। एजीएम के कायदे क्या है, कितने टाइम से, नहीं वो तो नोटिस का कायदा है, कौन से तारीख से पहले होना चाहिए? थर्टीएथ सितंबर। सो कायदा क्या बोलता है कि तुम्हारा एजीएम जो है थर्टीएथ सितंबर से पहले तुम्हारा एनुअल जनरल मीटिंग हो जाना चाहिए, ठीक है। Let us assume two thousand twenty two. Now कायदा ये है कि तुम रजिस्ट्रार को लिख सकते हो, बट फर्स्ट एजीएम जो है उसका एक्सटेंशन रजिस्ट्रार नहीं दे सकता। तो यदि पहला एजीएम का एक्सटेंशन के लिए लेटर लिख रहे हो तो भूल जाओ, वो रजिस्ट्रार के पार में भी नहीं आता। रजिस्ट्रार को अलाउड है तीन महीने तक एक्सटेंशन देने का, बट पुराने एजीएम्स के लिए। नवी कंपनी का पहला एजीएम है तो एक्सटेंशन नहीं मिलेगा, रजिस्ट्रार चाहकर भी नहीं दे सकता। Let us assume कि पुरानी कंपनी है, जैसे रिलायंस के कितने sixty four, forty four, forty five A G M हो चुके हैं, बराबर है, वो लोग एक्सटेंशन मांग सकते हैं, लेकिन एक्सटेंशन मांगोगे तो कारण जेन्युइन चाहिए, क्यों एक्सटेंशन वो एक्सप्लेन करना पड़ेगा। सो, क्या करना, इधर का एड्रेस तुम्हारे फादर जहां बिजनेस है या जॉब करते हैं वो डाल देना, फोन चल चल सकता है, वेबसाइट ईमेल खुद का डालो, रेफरेंस नंबर भी डाल सकते हो, थर्टी जुलाई। अभी एक जोक बताता हूँ, ये थर्टी जुलाई के बजाय थर्टी फर्स्ट अगस्त लिखना, क्योंकि एक्सटेंशन तुम तीस सितंबर से पहले मांग रहे हो ना, तो इतना पहले नहीं मांगना, अराउंड अगस्त के आसपास। ये register of companies Maharashtra state, Marine Lines, Chinchpokli में है जहां तक मेरा नॉलेज है, Mumbai. Sub subject extension of time for holding third, समझ में आ रहा है, फर्स्ट नहीं है, थर्ड एजीएम। मतलब ये जो पार्ट है तुम्हारा, इसके आने वाले जो और तीन लेटर्स है, एक दो तीन चार, ये सब हो सेम होना चाहिए। M C A ministry of corporate affairs को लिखा तो एमसीए दिल्ली आएगा। अभी तुम एक्चुअल में रिक्वेस्ट कर रहे हो एक्सटेंशन का, एक्सटेंशन नहीं हुआ तो पेनल्टी कितना है? तुमने नहीं एक्सटेंशन मांगा और तीस सितंबर तक नहीं रखा तो पेनल्टी कितना है? एक लाख रुपया, वेरी गुड, प्लस Per day after the thirtieth September. एक अक्टूबर से पांच हजार का मीटर हर रोज का चालू होता है, तो तुमने दस अक्टूबर को रखा तो कितना पेनल्टी बैठेगा? फाइव थाउजेंड इंटू टेन कितना? पचास हजार प्लस लाख रुपया। किसको? हर एक ऑफिसर को, के एम के एम पी को, के मैन key manager personnel, section two sub section fifty one, secretary, director, M D सबको बैठेगा ये डेढ़ डेढ़ लाख रुपए का कंपनी। अब देखो क्या बोल रहे हैं, पहले तुम कायदा बता रहे हो। The Companies Act two thousand thirteen section ninety six provide that every company other than O P C shall hold in each year hold an A G M. ठीक है, हर साल ए जी एम होना चाहिए। Hence as per the act the company must hold third A G M on or before, क्या बोल रहे हैं, thirtieth September for the financial year March eighteen जो खत्म हुआ। अब कारण, पहले तो कायदा बताया कि तीस सितंबर तक होना चाहिए। We are actually we are sorry नहीं लिखते, we regret बोलते हैं। We regret to inform you that our employees have been on strike since twentieth June two thousand eighteen. Hence we have not been able to finalize our accounts on time. Therefore, in the given circumstances, we are not in a position to hold the A G M. कारण जेन्युइन दिख रहा है, या तो एक और कारण है, there have been floods in the factory. ऐसा रिलायंस जामनगर प्लांट में फ्लड्स हुआ था, ये भी एक जेन्युइन कारण है। सुनामी, और सबसे बेस्ट कारण ड्यू टू कोविड रेस्ट्रिक्शंस, ठीक है, बट अभी नहीं लिख सकते, अभी कोविड जा चुका है, ठीक है। We therefore request you to grant us an extension. कितना मांगा है उसने? Two months. कितने टाइम तक मांग सकता है? थ्री मंथ्स, तीन, तीन महीने से ज्यादा नहीं मांग सकता। उसने दो महीने ही मांगा है, thirtieth November. We will be highly obliged if you grant us the extension. Thanking you, yours faithfully. Now यहाँ पे देखो कॉपी ऑफ एनुअल रिपोर्ट भेजा है। पहली बात तो रजिस्ट्रार को ये रिटर्न फॉर्म में सबमिट किया, रजिस्ट्रार से एक्नॉलेजमेंट लो कि आपको मिला है। उसने कंफर्म नहीं किया तो तुमको मजबूरन तीस सितंबर से पहले रखना पड़ेगा, लेकिन कारण जेन्युइन है। यदि नहीं माना तो तुम ऊपर के अथॉरिटीज के पास जा सकते हो कि भाई दिक्कत रजिस्ट्रार नहीं मान रहा है, ठीक है, तुम ट्राइब्यूनल में चले जाओ, ठीक है ना, कि भाई रजिस्ट्रार एक्सटेंशन नहीं दे रहा है और हमारा अकाउंट तैयार नहीं है, लेकिन रजिस्ट्रार जेन्युइन रीजन है तो दे देगा extension. Letter to M C A for ticket raising और other services relating to technical complaints. अब ये होता क्या है, तुम जैसे कि स्पेशल रेजोल्यूशन फाइल करते हो। स्पेशल रेजोल्यूशन क्या होता है? सौ में से सेवेंटी फाइव वोट्स कंपनी का नाम बदलना है, ठीक है, तुम ये ऑनलाइन फाइल करते हो। अब कुछ तो दिक्कत हो रहा है इसलिए तुमने एक टिकट रेस, प्रॉब्लम रेस किया है, ठीक है। देखो यहाँ पे टॉप में same phone number, website email, reference number, ये फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड एटीन, ठीक है, ये तारीख। वेब इंफॉर्मेशन मैनेजर, ये आ, यहाँ पे एम सी ए लिखना चाहिए था इन लोगों ने, M C A web information manager, subject difficulty in downloading e form. जब जी एस टी लॉन्च हुआ था या इनकम टैक्स का पोर्टल, हमको भी बहुत दिक्कत आता था, गवर्नमेंट के पोर्टल में कभी कभार ग्लिच आता है। तो तुम क्या बोल रहे हैं, ध्यान से सुनना। Company needs to file form S H seven to intimate the registrar about the alteration in our share capital. तुमको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। एक अच्छी बात है, एक अच्छी बात है कि तुमको ऑफलाइन नहीं करना पड़ता, क्या करना पड़ता है, ऑनलाइन, ठीक है। Now S H seven तुमको सबमिट करना है। अच्छा, इसके कायदे हैं, टाइम फ्रेम है, नहीं माना तो क्या लगेगा, पेनल्टीज लगेगा। अब तुम्हारी गलती नहीं है। अब एक जोक बताता हूँ, गूगल ने हमारे ऐड फिलहाल बंद कर दिए, ठीक है। एक पिन वो लोग भेजते पोस्ट से, पिन उन्होंने भेजा नहीं और मुझे बोला पिन अभी तक भरा नहीं है, इसलिए जब तक पिन नहीं आता ऐड बंद रहेगा। मैंने रिप्लाई किया, पिन भेजने की जवाबदारी किसकी थी, आपकी थी, आपने पोस्ट से भेज पोस्ट से भेजते वो लोग, मैंने बोला पोस्ट से आपने नहीं भेजा, मेरी कहाँ गलती, ठीक है। अब वो टिकट उनको मैंने रेस कर दिया कि ऐड बंद कर दिया, पिन आपने नहीं भेजा, आपने ही बंद किया, मेरे हम क्या करें यूट्यूबर्स। तो अभी वो लोग रिप्लाई करेंगे, नहीं करेंगे तो बैठे रहो, ठीक है ना। पिन वो लोग भेजेंगे, भाई लोगों ने पिन भेजा ही नहीं और मैंने डुप्लीकेट पिन का रेस किया। अब आएगा चार तीन हफ्ते बस तुम लोग एड फ्री यूट्यूब एंजॉय करो। देखा जाए तो अनफेयर है ये, क्योंकि गलती उनकी है, हमको नहीं मिला पिन और ईमेल से भेजते नहीं वो लोग, पोस्ट से आएगा, ठीक है ना। तो बैठे रहो तब तक, वो वाली बात है। तो यहाँ पे ग्लिच उनके साइड से है, उन्होंने नहीं भेजा तो चलो। So company needs to file S H seven बोल रहा है। However, from last two days we are unable to download the form. The system message states the file is damaged and it cannot be repaired. ये होते रहता है। जीएसटी लॉन्च हुआ था, गवर्नमेंट नाराज होकर लास्ट में इंफोसिस को बोला था हम आपको पैंतालीस डेज देते, रिपेयर करो, तुम टैक्स नहीं भर सकते, यदि प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं टैक्स ऑनलाइन नहीं भर सकता। अच्छा, डेट थर्टी जून है ना, फिर वो एक्सटेंड हो जाता है, गवर्नमेंट को भी पैसा मिलता नहीं है, पैसा मेरे पास रह जाता है, मुझे एडवांटेज मिल जाता है। तो जीएसटी के टाइम में वेबसाइट पे बहुत सारे ग्लिचेस थे, इनकम टैक्स का नया वेबसाइट में बहुत सारे ग्लिचेस थे, बट ये इनिशियली एक दो साल रहता है, फिर अभी बहुत अच्छा होगा, ठीक है। We have tried to our best to resolve the issue but failed, hence we request you look into the matter at the earliest. Thanking you. एक और चीज, मेरा अनुभव ऐसा रहा है गवर्नमेंट के साथ कि गवर्नमेंट से गलती हो रहा है ना तो डिलेड चार्जेस फिर गवर्नमेंट नॉर्मली नहीं लेता। और मेरा ये भी मानना है एयरटेल का वाईफाई घर पे बहुत टाइम में ऑफ रहता है, इन लोग को कैसे हैंडल करना चाहिए गवर्नमेंट ने, आपने आठ घंटा ऑफ रखा ना तो आपको टाइम बाद का आठ घंटा एक्सटेंशन देना चाहिए। ये लोग हर दो दिन में एयरटेल वाले चार घंटे के लिए बंद रहेगा, छह घंटे के लिए बंद रहेगा, जितना टाइम बंद है उतना दिन एक्सटेंशन दो, सीधी बात है ना, व्यवहार बराबर है। हम पेमेंट कर रहे हैं तो तुम क्या करते वो लोग नाइन्टी डेज हो तो नाइन्टी रखते, नाइन्टी फर्स्ट नहीं। बंद किसने रखा? उन्होंने रखा। घर पे बंद रखा तो हमारी जवाबदारी हो, लेकिन सर्विस प्रोवाइड यदि डिले होता है तो they must give extension. ये सब चीजें हैं प्रैक्टिकल। यदि किसी ने स्टैंड लिया ना तो इनकी बैंड बजा सकते हैं। एयरटेल वालों को जवाब देना ही होगा कि क्यों वो लोग एक्सटेंशन नहीं दे रहे, जबकि ग्लिच उनके साइड से। दो घंटा ठीक है, चार घंटा छह घंटा ग्लिच रहता है, then they are responsive, correct. Foreign countries में सब नहीं होता है, थोड़ा इंडिया में फ्लेक्सिबल चलता है। तो यहाँ पे आ, मुझे लगता है गवर्नमेंट पेनल्टी तो नहीं लगाना चाहिए। Copy of the message is appearing on website, ये तुम फोटोग्राफ लेके डाल दो, लेकिन फिर आजकल ऐसे ग्लिच मुझे गवर्नमेंट का वेबसाइट का कम दिखता है, लेकिन कुछ बोल नहीं सकते, हैक भी हो जाते हैं <laughs> वेबसाइट। और इंडिया वाले भी एक्सपर्ट है, तो ऐसे हुआ है ना, पाकिस्तान के कुछ वेबसाइट हैक हो गए, ऐसे किसने तो वेबसाइट हैक करके जय श्री राम का डाल दिया था उधर। ऐसे भी अपने स्टॉक बंदे रहते मजबूत एकदम। बीच में अपना ग्रिड बनता है इलेक्ट्रिसिटी का, कुछ चाइना पर इल्जाम लगा था कि उन्होंने हैक कर लिया था, ऐसे भी होता है, राइट। लेकिन अपना थोड़ा मजबूत है तो, तो टेम्पररी रहता है। Reply to a complaint by investor, बिना पढ़े बोल सकते हो Investor कंप्लेंट क्या करेगा। शेयर्स तो मिल जाते हैं डीमैट में, प्रॉफिट का डिविडेंड नॉर्मली Investor, मेरा नॉलेज है Investor सिर्फ एक नॉलेज के हिसाब से Investor बाकी कुछ मांगेगा नहीं, भाई डिविडेंड दो, क्यों नहीं दे रहे, ठीक है। चलो देखते हैं क्या बोलना चाहता है। Investor ने कंप्लेंट लिखा, देखो सनराइज लिमिटेड, ये सब डालो, तुम रिप्लाई कर रहे हो कंप्लेंट ना, Investor के तौर पर कंप्लेंट नहीं लिख रहे, ये non receipt of annual report, लेकिन नॉर्मली क्या लिख सकते हो, डिविडेंड, ठीक है। ये इसमें एक और बड़ी गलती है, कोई बोल सकता है क्या बड़ी गलती है? चलो let's check out. आजकल ये लेट, हाँ भाई ईमेल में आता है ना एनुअल रिपोर्ट, कैसे बोल सकते हैं वो नॉन रिसीट, समझ में आ रहा है? एनुअल रिपोर्ट नोटिस जब तुम तुमको भेजते हैं ना, तुमको हम लेक्चर्स व्हाट्सएप में इन्फॉर्म करते हैं, कंपनी कैसे इन्फॉर्म करती है एनुअल जनरल मीटिंग का नोटिस भेजती है, नोटिस के साथ एक डाउनलोडिंग रहता है ना तुम्हारा, जीमेल में डाउनलोड कर सकते ना, एनुअल रिपोर्ट उसमें आता है ना। तो ये जमाना चला गया कि एनुअल रिपोर्ट मिला नहीं। दस पंद्रह साल पहले, पंद्रह पंद्रह साल पहले मैगजीन फॉर्म में आता था, बड़ा दो सौ पेज का। अब ये सब नहीं आता, अभी ईमेल में आता है, राइट। तो ठीक है, ये लिखा है। और डिविडेंड का भी एक प्रकार से सही है, क्योंकि एनुअल जनरल मीटिंग के दिन शेयर होल्डर पूछ सकता है कंपनी डायरेक्टर से क्यों डिविडेंड नहीं दिया जा रहा, ठीक है। बीच में लिखा तो जवाब देना है। Non receipt of annual report, अब कंपनी जवाब दे रही है वैभव जोशी को, we are in receipt of your letter dated twenty September regarding non receipt of annual report. अच्छा, एक और चीज बताता हूँ, कंपनीज एक्ट का कायदा बहुत सख्त है। यदि लड़के ये वैभव जोशी प्रूव कर पाया कि जानबूझकर नहीं भेजा गया तो मीटिंग को इनवैलिड भी कहा जा सकता है। समझ में आया? मजाक नहीं है। बाई चांस वो बार बार कंपनी को सवाल पूछता है और प्रूव कर दिया उसने कि जानबूझकर नहीं भेजा गया, तो फिर मीटिंग इनवैलिड। लेकिन पोस्टल डिलेज या पोस्टल मिसेज के वजह से, गूगल ने शायद भेजा भी होगा, मुझे कुछ होगा पोस्टल प्रॉब्लम, तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता। लॉजिक समझ में आ रहा है? तो शेयर होल्डर मीटिंग को इनवैलिड नहीं करार दे सकता, जानबूझकर हुआ तो ही, वो भी प्रूव कौन करेगा? Investor. We are in receipt of a letter dated twentieth September eighteen regarding non-receipt. As per the Companies Act, the company has sent by post to all members the notice of fifth along with the annual report well in advance. ये भी जवाब ना ऐसा नहीं है। इन लोगों ने क्या बोलना चाहिए था, we have sent you the annual report dated so and so via registered post number so and so, बराबर है। ये कंपनी ने लिखना चाहिए ना, as per the address on record in the register of members. और पहली बात, एनुअल रिपोर्ट तुम कागजी फॉर्म में मांगो तो ही कंपनी देगी, वरना कंपनीज एक्ट में जो बदलाव हुआ है पिछले आठ दस साल से, किसी को भी कागजी फॉर्म में नहीं आता है, क्योंकि कंपनी को करोड़ों रुपए खर्चा आता है। तुम्हारे जो पेजेस है आजकल ईमेल में आता है, बट तुम मांग सकते हो लेटर या फिजिकल फॉर्म में एनुअल रिपोर्ट, तो कंपनी प्रिंट करके दे देगी, वरना ईमेल भेजेगी, तुमको चाहिए तो तुम प्रिंट आउट निकाल सकते हो। तो यहाँ पे कंपनी बोल रही है कि हमने आपको भेजा था रजिस्टर्ड पोस्ट से। It is unfortunate that you have not received the notice of the annual report, hence we are one sending you the same to the address mentioned in the letter. Yours faithfully. Okay, ये कब भेजा है? सेकेंड अक्टूबर को। अब एक और कॉमेडी बताऊं, मीटिंग थी सितंबर को, हो चुका होगा। लिख, जिसने भी लेटर बनाया है, जो भी टीचर ने, उसने गलती की है। ये सेकेंड अक्टूबर नहीं चाहिए, ये चाहिए अगस्त या सितंबर सेकेंड थर्ड चाहिए। मीटिंग खत्म होने के बाद काय का एनुअल रिपोर्ट मांगोगे? सो, यहाँ पे भाई ने लेटर लिखा है ट्वेंटी एट सितंबर को, तीस सितंबर से पहले का कायदा है। सो, तुम डेट क्या चेंज कर देना, सेकेंड अक्टूबर के बजाय सेकेंड सितंबर बोल देना, और ये ट्वेंटी एट सितंबर के बजाय ट्वेंटी एट अगस्त बोल देना। अच्छा, कंपनी वापस भेज रही है, सीधी बात है ना, in we are also sending you via email for your comfort. समझ में आ रहा है क्यों भाई रजिस्टर्ड पोस्ट से क्यों उसको इमीडिएट पढ़ पढ़ना होगा तो ईमेल, और मैं होगा कंपनी तो बोलूंगा व्हाट्सएप में भी सपोर्टिंग दे रहे। लॉजिक समझ में आ रहा है क्यों नहीं आपको ईमेल दे रहे हैं, आपका व्हाट्सएप नंबर तो, तो हम आपको व्हाट्सएप में इंस्टेंट भेज देते हैं। लेकिन दो हज़ार अठारह तुमको विश्वास नहीं होगा, इंडिया टेक्नोलॉजिकली, अरे अमेरिका दूसरे जगह पे कागजी फॉर्म में वोटिंग होता है, तुम अमेरिका में कोविड सर्टिफिकेट वो लोग मांगते तो पर्ची पर से निकाल के कागज दिखाता है, इंडिया वाले कैसे मोबाइल निकालते हैं, अमेरिका अपने से पीछे कोविड के जो डेवलपमेंट्स के मामले में। सो, ये कागजी फॉर्म का जमाना चला गया इंडिया में। अभी तो गवर्नमेंट का भी सब कुछ ये हो रहा है ऑनलाइन, सब टैब्स और वो सब आ जाएंगे। पांच साल बाद तो का, कागज कम से कम यूज होएगा एटलीस्ट इंडिया में। इंडिया अमेरिका ये सब मामले में, इस मामले में बहुत आगे। सो बाय रजिस्टर्ड पोस्ट का खर्चा कौन करे? तीस रुपए का रजिस्टर्ड पोस्ट लगेगा, तीस से चालीस रुपया। बुक प्रिंट करने का at least fifty to hundred rupees, Reliance और कलर फॉर्म में डेढ़ सौ रुपया लगता है एक कॉपी भेजना। और एक लाख रहे तो कितना खर्चा आएगा कैलकुलेट करो, कम से कम दो करोड़, डेढ़ से दो करोड़ रुपए का खर्चा, प्लस एम्प्लॉय जो प्रिंट करेगा, एड्रेस प्रिंटिंग, टाइपिंग, सेंडिंग, आदमी का पगार, कितने लोग लगेंगे। सो, ये जमाना चला गया, सबको ईमेल कर दो, मैटर खत्म, ठीक है ना। Annual reports and C C to SEBI, ये से, उसने शायद सेबी को कंप्लेंट किया होगा, ये भी होगा, नहीं किया होगा तो सेबी को क्यों भेज रहे। ये कौन सा दूसरा था? चलो ये कौन सा नंबर था इसका? थर्ड। अपन ने सेकंड कर लिया क्या? Okay, last, difficult to download e form, ये हो गया। चलो आखिरी आखिरी पत्र में आते हैं। Letter to N C L T seeking extension of time to repay public deposit. पहली बात तो ये इस जगह पे गलत है, क्यों? पब्लिक डिपॉजिट से ट्वेल्थ में पब्लिक डिपॉजिट क्या होता है? बैंक में तुम क्या करते हो? एफ डी करते हो, एफ डी करते हो। कंपनी, लोग कंपनी के पास भी डिपॉजिट रखते हैं, उसको पब्लिक डिपॉजिट बोलते हैं। मिनिमम टाइम फ्रेम उसका होता है छह महीना, ज्यादा से ज्यादा होता है तीन साल। अब कंपनी लौटा नहीं पा रही है और ये कायदा बहुत सख्त है, तुमने नहीं लौटाया तो डायरेक्टर की नौकरी जाएगी, दूसरे लोन्स नहीं मिलेंगे। तो पब्लिक डिपॉजिट्स के लिए तुम तीन साल के बाद एक्सटेंशन मांग रहे हो, समझ में आ रहा है? कंपनी कौन सी है? Sunrise limited. ये डेट, ये तुम्हारा N C L T tribunal New Delhi, extension of time to repay public deposit. अब ध्यान से देखना, the company had accepted public deposit worth rupees ten lakhs.
इसमें गलती है, कोई बोल सकता है गलती क्या है? पहली बात तो जिसका सौ करोड़ का शेयर कैपिटल हो, नेटवर्थ हो, वही पब्लिक डिपॉजिट ले सकती है। और सौ करोड़ का मैक्सिमम सर्किट अलाउड है पच्चीस टक्का, मतलब कितना होना चाहिए था? पच्चीस करोड़ के आसपास। पच्चीस करोड़ तक दस लाख के लिए पब्लिक डिपॉजिट करेगी, इतना खर्चा करेगी। सो इधर तुम चाहिए तो इसको पच्चीस करोड़ कर देना। On first January two thousand seventeen for a period of two years. याद रखना पब्लिक डिपॉजिट ज्यादा से कितने टाइम के लिए इश्यू हो सकता है? थ्री इयर्स, तीन साल से ज्यादा अलाउड नहीं है। The deposits are to be repaid on or before thirty first December two thousand eighteen. However, as the company is facing severe financial problems, company is unable to repay the deposits. Company is नहीं, company will be unable to repay. Thirty first December due date है, ड्यू डेट आया नहीं है। Company will be unable to repay the deposits on the above mentioned date. या ऐसे भाषा लिख सकते हो, it seems that the company will not be in a financial position to repay as of thirty first December. भाषा समझ में आ रहा है कैसे यूज करोगे? भाषा ही अच्छी नहीं है। It seems that the company will not, might not be in a position to repay. The board meeting held on twenty-ninth September two thousand eighteen and passed a resolution for seeking extension from N L C for a further period of two months to repay the deposits. They, अभी हाँ यहाँ पे एंड में बोला है, therefore we wish to seek an extension of two months to repay it. Copy of the petition is attached in two sets. We assure you that the company will repay the deposits on or before twentieth February. ये एक्सटेंशन नहीं मांगा, ड्यू डेट चला गया तो कंपनी इन डिफॉल्ट मांगी जाएगी, डायरेक्टर की नौकरी तुरंत गई। प्लस एनसीएलटी हाँ बोलेगा, लेकिन सोलह टक्का जहां ब्याज है वो हो जाएगा बीस टक्का तीन महीने का, साल मैं एनुअल की बात करूं, ब्याज दर वो दो महीने का एनसीएलटी बढ़ा के देगा। मतलब मैं डिपॉजिटर हूं ना, मुझे वापस नहीं मिल रहा है, कंपनी की गलती है तो कंपनी को देना पड़ेगा। नेक्स्ट, सर्टिफाइड कॉपी और board resolution, petition for extension of time, challan for fees paid. Normally N C L T मान देना चाहिए, एनसीएलटी थोड़ा और पूछेगा, रिकॉर्ड्स मांगेगा और एक्सटेंशन दे देना चाहिए, दो तीन महीना तक कोई दिक्कत नहीं है। आ रहा है समझ में? सो ये था एनसीएलटी। तुम्हारे मन में आ रहा होगा रजिस्ट्रार को क्यों नहीं लिखा, रजिस्ट्रार के दायरे में नहीं आता, एनसीएलटी के दायरे में आता है। अच्छा, एनसीएलटी ने परमिशन नहीं दिया तो तुम क्या करोगे, एनसीएलटी के पास चले जाओ कि नहीं दिए एक्सटेंशन। तो ये थे तुम्हारे चार लेटर्स, इसमें से कोई भी एक आ सकता है। मैं तुमको फेवरेट भी बता दूं कौन सा उनका फेवरेट रहता है। नॉर्मली फर्स्ट जो है ना एक्सटेंशन ऑफ टाइम में काफी पांच में से तीन पेपर में पहला लेटर का चांसेस ज्यादा है। ओके, सो यहाँ पे सारे लेटर्स खत्म होते हैं।